आज के हमारे वीडियो में आपका स्वागत है, जहां हम वन्यजीव अभयारण्य की अद्भुत दुनिया का अन्वेषण करेंगे। ये विशेष क्षेत्र प्रकृति और उसके सभी अद्वितीय और विविध निवासियों की संरक्षण और सुरक्षा के लिए समर्पित होते हैं। एक दुनिया जो तेजी से शहरीकृत हो रही है, इन अभयारण्यों ने जैव विविधता को फलने फूलने के लिए आवश्यक शरणस्थल प्रदान किए हैं। वन्यजीव अभयारण्य जैव विविधता की संरक्षण में अमूल्य भूमिका निभाते हैं। ये प्रजातियों के लिए शरणस्थल के रूप में काम करते हैं, जहां वे जीवन, प्रजनन और विकास कर सकते हैं, मानव गतिविधियों से दूर जो उन्हें नुकसान पहुंचा सकती हैं। उदाहरण स्वरूप, इक्वाडोर के गैलापेगोस राष्ट्रीय उद्यान में पृथ्वी पर कहीं और न मिलने वाली प्रजातियों का निवास है, जिसमें गैलापेगोस की विशाल कछुआ शामिल है। ये अभयारण्य लुप्तप्राय प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने में भी मदद करते हैं, जैसे कि रूस के लैंड ऑफ द लेपर्ड राष्ट्रीय उद्यान में आमुर तेंदुआ। वन्यजीव अभयारण्य के विभिन्न प्रकार होते हैं, प्रत्येक के पास अपनी अद्वितीय प्रबंधन और संरक्षण रणनीतियाँ होती हैं। प्रकृति अभयारण्य आमतौर पर छोटे, उच्चतम सुरक्षा वाले क्षेत्र होते हैं, जहां मानव गतिविधि को कड़ी से नियंत्रित किया जाता है, जैसे कि ग्रेट बैरियर रीफ मरीन। दूसरी ओर, वन्यजीव अभयारण्य अधिक व्यापक क्षेत्र होते हैं, जहां मुख्य रूप से जंगली जानवरों की सुरक्षा को दी जाती है और नियंत्रित मानव गतिविधियों की अनुमति होती है। एक प्रमुख उदाहरण है भारत का गिर वन राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभयारण्य, जहां दुनिया की केवल जंगली आबादी के एशियाई शेर निवास करते हैं। संरक्षण के अलावा, वन्यजीव अभयारण्य वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जीवित प्रयोगशालाओं की भूमिका निभाते हैं। उदाहरण स्वरूप, दक्षिण अफ्रीका के क्रूगर राष्ट्रीय उद्यान वैज्ञानिकों के लिए जटिल पारिस्थितिकी तंत्रों और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का अद्वितीय अवसर प्रदान करते हैं। वे शिक्षा में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति जागरूकता बढ़ाने और आगंतुकों में प्रकृति के प्रति जिम्मेदार व्यवहार को बढ़ावा देने में। उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के बावजूद, वन्यजीव अभयारण्य कई चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। शिकार, अवैध लकड़ी काटने, घुसपैठी प्रजातियां और जलवायु परिवर्तन सभी प्रमुख खतरे हैं। उदाहरण स्वरूप, कांगो गणराज्य के विरुंगा राष्ट्रीय उद्यान को नागरिक अशांति का सामना करना पड़ा है, जिसके कारण शिकार में वृद्धि हुई है। हालांकि, रेंजर्स और स्थानीय समुदायों द्वारा समर्पित संरक्षण प्रयास इन खतरों से लड़ने में मदद कर रहे हैं।
स्थानीय समुदायों का वन्यजीव अभयारण्य की सफलता में महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। दुनिया के कई हिस्सों में समुदाय नेतृत्व वाले संरक्षण प्रयास अत्यंत प्रभावी साबित हुए हैं। बेलीज के कम्युनिटी बाबून संरक्षणालय ऐसा ही एक उदाहरण है, जहाँ स्थानीय लोगों ने लुप्तप्राय काले हवलदार बंदर की सुरक्षा का दायित्व संभाला है। वन्यजीव अभयारण्य केवल जानवरों के लिए सुरक्षित स्थल से अधिक है। वे जैव विविधता की संरक्षण में मदद करते हैं, अनुसंधान और शिक्षा को सुविधा देते हैं और अक्सर स्थानीय समुदायों के लिए पर्यटन के महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। हालाँकि, उन्हें शिकार, जलवायु परिवर्तन और अन्य दबावों से बचाने के लिए निरंतर प्रयास की आवश्यकता है।